दोस्तों, आज हम बात करेंगे majun dabidulward के बारे में। इसके फायदे क्या हैं, कैसे आपको लेना है, इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, ये सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। दोस्तों, ये जो majun dabidulward है ये क्लासिकल unani medicine है। आप इसे जो यूनानी मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से जो है आप इसे खरीद सकते हैं या आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। देखिए, ऑनलाइन खरीदने की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो देखिए इसे कई तरह की चीज़ों से मिलाकर है वो बनाया जाता है, जैसे असारुन, तुख्म कसूस, तुख्म कासनी, मस्तगी, जाफरान आदि। इस प्रकार से और भी कई इंग्रेडिएंट जो है इसमें शामिल किए गए हैं जिससे ये मेडिसिन है वो बनाई जाती है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए दोस्तों, majun dabidulward जो है ना, ये digestive और लीवर से रिलेटेड समस्याओं के ऊपर जो है काम करता है। अब जैसे कि वर्म जिगर, जिगर यानी लीवर में आपके इन्फ्लेमेशन हो गया है, सूजन हो गया है, तो उसमें जो है काफी फायदेमंद होता है। लीवर स्प्लीन का बढ़ जाना, इसके अलावा वर्म रहम यानी गर्भाशय की सूजन में भी बहुत ही असरदार जो है मेडिसिन है। लीवर सिरोसिस, हेपेटाइटिस वो लीवर की किसी भी तरह की खराबी को दूर करने में जो है फायदा करता है। अब देखिए दोस्तों, इसके अलावा इंडाइजेशन की समस्या, खाना ठीक से हजम ना होना, इसके अलावा भूख ना लगना, आपको खाने का मन नहीं करता तो उसमें भी फायदा करता है। इसके अलावा आंतों की सूजन, पेट का फूलना जैसी परेशानी को दूर करने में भी फायदा करता है। इसके अलावा दोस्तों सामान्य कमजोरी को भी दूर करता है। इसके अलावा खट्टी डकारें आना, बदहजमी, पेट में सूजन, इसके अलावा आपको नोजे टाइप लगता है, जी मिसलाता है, या इसके अलावा मुंह में खट्टा पानी आना जैसी परेशानी को भी दूर करने में काफी यूजफुल जो है मेडिसिन है। तो दोस्तों इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। अब अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, अगर इसकी बात करें तो देखिए पांच से सात ग्राम तक आप जो है इसे सुबह के समय अर्क बादियान के साथ या अर्क मकोई के साथ या फिर आप चाहें तो इसे पानी के साथ भी है वो ले सकते हैं। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि देखिए डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लें, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता, तो इसीलिए इस बारे में आप पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो दोस्तों ये थी majun dabidulward के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं।
वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.